आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Madhya Pradesh civil judge के फॉर्म के बारे में। जैसे कि आपको पता ही है कि अभी हाल ही में फॉर्म आ चुके हैं Madhya Pradesh civil judge के, तो क्या एजुकेशन क्वालिफिकेशन होना चाहिए और आपकी क्या फ़ीस लगेगी फॉर्म में और syllabus क्या है, ये सब मतलब काफ़ी सारी चीज़ें आज इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं। तो सबसे पहले अगर हम बात करें कि भाई फॉर्म भरने की स्टार्टिंग डेट क्या है, तो वो है 22 सितंबर और लास्ट डेट है फिफ्थ नवंबर। याद रखना 22 सितंबर से फॉर्म भरने शुरू हो जाएंगे और जल्द जितना जल्दी हो सके आप फॉर्म भर लेना, लास्ट डेट का इंतज़ार मत करना। अब यहाँ पर अगर कोई त्रुटि वगैरह आपसे हो जाती है फॉर्म में तो उसको करेक्ट करने के लिए आप 10 नवंबर को अप्लाई कर सकते हैं। 10 नवंबर से त्रुटि करेक्शन का एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट हो जाएगा भरने के लिए और उसकी लास्ट डेट रहेगी 12 नवंबर। अब यहाँ पर अगर हम प्री एग्जामिनेशन की डेट की बात करें कि प्री कब होगा, मेंस कब होगा, तो इसके बारे में अभी कोई नोटिफिकेशन जारी नहीं किया गया है, नोटिफाई नहीं किया गया है। और यहाँ पर इनकी ऑफिशियल वेबसाइट जो है आप वो भी देख सकते हैं जाकर। और यहाँ पर इन्होंने मेंशन कर दिया है कि भाई जो ये जो नोटिफिकेशन है इसमें मतलब काफ़ी सारी चीज़ें इन्होंने बताई हुई हैं, सारे डायरेक्शंस वगैरह जो भी इन्होंने बताए हैं उनको आपने केयरफुली पढ़ लेना है फॉर्म भरने से पहले। अब यहाँ पर अगर हम फ़ी की बात करें कि एग्जामिनेशन के लिए आप फॉर्म भरेंगे तो उसकी फ़ी क्या लगेगी, तो यहाँ पर जो जनरल हैं और जो कि मतलब अगर आरक्षित वर्ग भी हैं, दिव्यांग वर्ग भी हैं, लेकिन वो मध्य प्रदेश के नहीं हैं, तो जनरल और वो लोग जो मध्य प्रदेश के नहीं हैं लेकिन वो आरक्षित हैं या फिर वो दिव्यांग हैं, उनके लिए फ़ीस इक्वली रहेगी, उनको देनी होगी फ़ीस टोटल यहाँ पर ये जो लिखी है ग्यारह सौ बाईस रुपये सोलह पैसा। और अगर हम बात करें मध्य प्रदेश के जो आरक्षित वर्ग हैं और समस्त दिव्यांग आवेदक जो हैं उनको फ़ीस देनी होगी कितनी, सात सौ बाईस रुपये सोलह पैसा। तो ये है परीक्षा का शुल्क। अब अगर हम बात करें कि कितनी वैकेंसी हैं, तो कुल पद हैं आपके दो सौ बावन पद, और किस किस के लिए कितने कितने पद हैं उनका विवरण यहाँ पर दे रखा है, आप इसको देख सकते हैं। अब यहाँ पर अगर हम बात करें कि कौन दे सकता है Madhya Pradesh civil judge examination, तो यहाँ पर पहली चीज़ तो भाई भारत का नागरिक होना चाहिए, और दूसरी चीज़ ये है कि भाई आपने एलएलबी किया हो किसी मान्यता प्राप्त यूनिवर्सिटी से, एलएलबी में आप ग्रेजुएट होने चाहिए और आपका जो ग्रेजुएशन है वो कंप्लीट होना चाहिए, जो आवेदन करने की लास्ट डेट है उससे पहले कंप्लीट हुआ होना चाहिए। जो लास्ट डेट है तब तक आपकी ग्रेजुएशन क्या होनी चाहिए, कंप्लीट होनी चाहिए। यानी कि भाई इसका मतलब साफ है कि अगर आप लास्ट सेमेस्टर वाले हैं तो आप जैसे कि सवाल करते हैं कि क्या हम भर सकते हैं फॉर्म, हमारा फाइनल ईयर है, तो यहाँ पर इस सवाल का जवाब आपको मिल गया होगा। अगर भाई आपका रिजल्ट आ जाता है लास्ट डेट से पहले, देन आप भर सकते हैं फॉर्म, अदरवाइज़ आप नहीं भर सकते हैं फॉर्म। और यहाँ पर आपका चरित्र अच्छा होना चाहिए, स्वास्थ्य अच्छा होना चाहिए और आपको कोई शारीरिक कमी ऐसी नहीं होनी चाहिए जिससे आप नियुक्ति के लिए क्या हो सकते हैं, अनुपयुक्त हो सकते हैं। अब यहाँ पर एज लिमिट की अगर हम बात करें तो जो आयु सीमा है वो आपकी होनी चाहिए 1 जनवरी 2020 को 21 वर्ष पूर्ण होनी चाहिए।
अब अगर हम बात करें कि मैक्सिमम एज लिमिट क्या है, तो भाई ये जो तारीख इन्होंने बताई है, इस तारीख को आपकी आयु 35 वर्ष नहीं होनी चाहिए। अगर आपकी आयु 35 वर्ष हो गई है तो आप नहीं कर सकते हैं अप्लाई। और बाकी अगर हम बात करें कि क्या छूट है आयु में, एज लिमिट में क्या एग्जाम्पशन है, वो आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं। और जैसे कि आपको बताया ही गया है कि अगर आप मध्य प्रदेश के मूल निवासी नहीं हैं तो तब आपको, चाहे आप किसी भी वर्ग के हैं, आपको जनरल की तरह ही ट्रीट किया जाएगा। एज लिमिट में भी आपको एग्जाम्पशन नहीं मिलेगा। और साथ ही ये इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि अगर आप फॉर्म भर रहे हैं, आप मध्य प्रदेश के नहीं हैं, तो आप ये ध्यान रखना कि फॉर्म में आपने जनरली भरना होगा, क्योंकि आपको जनरल की तरह ही ट्रीट किया जाने वाला है। और यहाँ पर ये चीज़ इन्होंने मेंशन भी कर दी है। अब यहाँ पर अगर हम बात करें कि जो आपका ये मध्य प्रदेश जुडिशरी का एग्ज़ाम होता है, ये तीन चरणों में होता है, थ्री स्टेजेस हैं। पहले होता है आपका प्री एग्जामिनेशन, 150 मार्क्स का होता है, और ये एक तरह की सीढ़ी है जिसके ज़रिए आपको चढ़ के पहुंचना है मेंस एग्जामिनेशन में। और यहाँ पर प्री में जो भी आपके मार्क्स आते हैं इनको बाद में काउंट नहीं किया जाता है, बस आपको ये क्वालिफाई करना होता है जिससे आप मेंस में पहुँच सके। दूसरी स्टेज होती है मेंस एग्जामिनेशन की, फिर इसके बाद तीसरी स्टेज होती है आपके इंटरव्यू की। इन दोनों में जो मार्क्स आपने गेन किए होते हैं उसके हिसाब से मेरिट लगती है और तब आपका सिलेक्शन होता है। अब यहाँ पर अगर हम आपको बताएं कि भाई प्री एग्जामिनेशन में कौन कौन से सब्जेक्ट आते हैं, तो यहाँ पर आपका इंडियन Constitution, भारतीय संविधान, Cpc, सिविल प्रक्रिया संहिता, code of civil procedure, transfer of property act, संपत्ति अंतरण अधिनियम आता है। इनके यहाँ पर प्रश्न भी लिखे हैं कि कितने कितने प्रश्न बनते हैं और कितने कितने मार्क्स का होता है, ये लिखा है यहाँ पे, ये आप खुद ही देख सकते हैं। और आपका आता है इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट, और आपका आता है विनिर्दिष्ट अनुतोष अधिनियम, जिसको हम कहते हैं SRA, specific relief act. एक आता है आपका परिसीमा अधिनियम, और मध्य प्रदेश के जो लोकल लॉ हैं वो आते हैं, और आपका इंडियन एविडेंस एक्ट आता है, भारतीय दंड संहिता आती है IPC, और दंड प्रक्रिया संहिता यानी कि CrPC आता है, नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट आता है, और आपका जीके आता है, और कंप्यूटर नॉलेज आता है, और इंग्लिश नॉलेज आता है। तो ये सब, इन सब के मार्क्स क्या हैं ये सब यहाँ पर लिखे हैं, और कितने क्वेश्चंस आते हैं ये भी यहाँ पर लिखे ही हैं। अब यहाँ पर कुछ सब्जेक्ट की अगर हम बात करें, जैसे कि आपका IPC हो गया, ये हमने हमारे चैनल पर पूरा पढ़ा दिया है, तो आप वहाँ से पढ़ सकते हैं। और इंडियन एविडेंस एक्ट भी हमने पूरा कंप्लीट करा दिया है प्री और मेंस दोनों के पर्पज से, तो ये आप हमारे चैनल से पढ़ सकते हैं। अब यहाँ पर ये तो था आपका प्री का syllabus कि प्री में कितना आता है। और यहाँ पर आपको अगर मैं बता दूँ, कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है प्री एग्जामिनेशन में। और यहाँ पर चार ऑप्शन रहते हैं हर एक प्रश्न के, और आपका ये जो टाइम ड्यूरेशन है ये आपका टू आवर्स का है प्री के लिए। और यहाँ पर इन्होंने ये भी लिखा है कि भाई ये मॉक टेस्ट वगैरह वेबसाइट पर कंडक्ट कराएंगे आपके, जब ये फॉर्म भरने की जो लास्ट डेट है वो निकल जाएगी उसके बाद ये आपके मॉक टेस्ट वगैरह देंगे, जिससे आपको आइडिया लग जाएगा कि किस तरह का पेपर आता है। अब अगर हम बात करें मेंस की, तो जो आपका मेंस होगा वो 400 मार्क्स का होगा। तो यहाँ पर जो मेंस है उसमें आपके चार पेपर होंगे और हर एक पेपर तीन घंटे का होगा और आपका ये रिटन पेपर होगा, लिखना होगा आपको उसमें। तो यहाँ पर अगर हम बात करें फर्स्ट पेपर की, तो फर्स्ट पेपर में कौन कौन से सब्जेक्ट आएंगे। फर्स्ट पेपर में आएगा आपका Indian constitution, transfer of property act, SRA, specific relief act कह सकते हैं इसे, और इसके ये जो चैप्टर्स उन्होंने बताए हैं ये आएंगे, और आपका Cpc आएगा, सिविल प्रोसीजर कोड आएगा, और आएगा इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट और Limitation Act, जिसमें ये जो पार्ट इन्होंने बताए हैं ये पूछा जाएगा। सेकेंड पेपर की अगर हम बात करें तो सेकेंड पेपर पे आएगा राइटिंग लिखने के लिए सोशल इशू पर, लीगल इशू पर, और आपका प्रेसी राइटिंग आएगा, हिंदी टू इंग्लिश ट्रांसलेशन और इंग्लिश टू हिंदी ट्रांसलेशन। कितने कितने मार्क्स का होगा ये इनके आगे लिखा ही है। तो ये है आपका सेकंड पेपर जिसमें जो जो चीज़ें पूछी जाएंगी ये हमने आपको बता दी। अब अगर हम बात करें थर्ड पेपर की, तो थर्ड पेपर में आएगा आपका मध्य प्रदेश स्थान नियंत्रण अधिनियम 1961 और मध्य प्रदेश भू राजस्व संहिता, यानी कि ये दो लोकल लॉ वहाँ के कवर होंगे, और आपका इंडियन एविडेंस एक्ट आएगा और CrPC आएगा और IPC आएगा और नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट, जिसके ये जो सेक्शन इन्होंने बताए हैं ये इसमें कवर होंगे। तो ये है आपका थर्ड पेपर। फोर्थ पेपर की अगर हम बात करें तो फोर्थ पेपर में आपका आता है विवादकों का स्थिरीकरण 10 मार्क्स का, आरोपों की विरचना, framing of issues 10 marks के, और जजमेंट राइटिंग्स वगैरह आती हैं, सिविल की आती हैं 40 मार्क्स की, और ये अगर आपने इसके लिए अप्लाई किया है तो आपको जजमेंट राइटिंग करनी पड़ेगी क्रिमिनल केस पर। तो ये था आपका फोर्थ पेपर। जैसे ही आपका मेंस हो जाएगा फिर उसके बाद आपका होगा इंटरव्यू। इंटरव्यू होगा आपका 50 मार्क्स का, जिसमें से आपने 20 मार्क्स तो प्राप्त करने ज़रूरी हैं, आपको प्राप्त करने होंगे तभी आप सिलेक्ट हो पाएंगे। फिर इसके बाद जो भी आपका मेंस में आपने मार्क्स प्राप्त किए हैं और जो भी इंटरव्यू में आपको मार्क्स मिले हैं, उन दोनों को मिक्स करके जो मार्क्स आपके निकल कर आते हैं उसके आधार पर मेरिट लिस्ट लगेगी। इस तरीके से आपका ये पूरा प्रोसीजर था Madhya Pradesh civil judge examination का। आई होप आपको सब समझ में आ गया होगा। अगर फिर भी अगर आपकी कोई इंक्वायरी है, कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। साथ ही मैं आपको बता दूं, छत्तीसगढ़ सिविल जज मेंस एग्जामिनेशन 2019 का एडमिट कार्ड आ चुका है, जाइए डाउनलोड कीजिए और जो जो अपीयर होने वाले छात्र हैं वो हमसे ज़रूर संपर्क करें।